सो हे गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे एनएचपीसी को लेकर। आप लोग देखोगे एनएचपीसी में आज फिर से करेक्शन है, ठीक है। और दूसरी तरफ आप लोग देखोगे भी पावर सेक्टर के लिए कुछ एक खबरें निकल कर आई है सामने। खबरें क्या डिटेल में जानेंगे और उसके बाद डिस्कस करेंगे भी आने वाले टाइम में कैसा असर हो सकता है इन कंपनियों के ऊपर। साथ में डिस्कस करेंगे भी इसके आगे के लेवल्स कैसे रहेंगे। और बहुत से निवेशकों के कमेंट आ रहे हैं कि आपकी वजह से इस शेयर में फंस गए हैं। भाई मैंने आपको कब बोला हाई प्राइस स्टॉक में एंट्री के लिए? मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही बात बोली थी, जब ये स्टॉक एक सौ दस बारह के आसपास था वहाँ पर मैंने जो ना भी नीचे में सपोर्ट लेने के लिए बोला और 110 प्लस हमारा जो ना भी कैपिटल सेव का लेवल था और वहाँ से हमने कैपिटल सेव भी किया, मैसेजेस अभी भी पड़े हैं। उसके बाद आप लोग देखोगे स्टॉक आया 90 के आसपास, ठीक है, करेक्शन बनी 95 90 की रेंज में जो स्टॉक का चल रहा था उस टाइम मैंने आपको बोला था कि टुकड़ों में इन्वेस्ट करना है, एकदम से पैसा नहीं लगाना है। स्टॉक एक अच्छी खासी करेक्शन के ऊपर है, एकदम से पैसा लगाना नहीं है और टुकड़ों में इन्वेस्ट करना है। उसके बाद आप लोग देखोगे स्टॉक 90 के आसपास आया। मान लीजिए हमने, मैंने आपको बोला 200 शेयर लेने हमने स्टॉक के अंदर, ठीक है, स्टॉक गिरावट में 200 शेयर किस प्रकार से लेने हैं वो समझिए, वो हमें लेनी है अभी 4-5 टुकड़ों में, ठीक है, एकदम से पैसा बिल्कुल नहीं डालना है। हमने मान लीजिए 200 शेयर लेने तो 200 शेयर पहले हमने जो है 50 शेयर उठा लिए कंपनी के, ठीक है, मान लीजिए 90 के भाव में भी टाइम है, हमने यहाँ से 50 शेयर इसके उठा लिए। उसके बाद अगर करेक्शन जाता है, स्टॉक नीचे में जाता है, तो उस कंडीशन में थोड़ा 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 ऐड करते रहिए भाई, 20-20 शेयर है, 10-10 शेयर है, अपनी रिस्क मैनेजमेंट खुद करनी पड़ती है, कोई आता नहीं आपको सिखाने के लिए। और मार्केट में कभी भी अंधाधुंध पैसा नहीं लगाना चाहिए जब तक कुछ समझ में नहीं आ जाता, और एक्सपीरियंस ही मार्केट में पैसा बना कर देती है। कोई आपको ये कहे ना भाई मैं आपको इतना कमवा के दे दूंगा, ये मैं आपको करवा के दे दूंगा, वो करवा के दे दूंगा, तो सब बकवास है, ठीक है। कोई भी ऐसा नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मार्केट के अंदर एक्सपीरियंस ही काम आता है। अगर 5-6 साल आप लोग मार्केट में बिताओगे ना, तब आपको पता चलेगा कि एक्चुअली में मार्केट है क्या, ऑपरेटर्स का माइंडसेट क्या है, क्या यहाँ पर क्या कुछ आपको करना चाहिए। तो इसलिए आपसे फिर बोल रहा हूँ मैं, कोई कहीं से भी आपको टिप्स मिले तो सीधा पैसा कभी मत डालिए, थोड़ा खुद भी रिसर्च करो, उसके बाद आप लोग देखोगे एक स्ट्रैटेजी के तौर पर इन्वेस्टमेंट कीजिए। स्ट्रैटेजी मैं बार बार आपको यही समझा रहा हूँ। और एक चीज़ और है, आप लोग मार्च मंथ में या फिर आप लोग अगले 1-2 महीने में, यानी कि मार्च हो गया, अप्रैल हो गया, इन 1-2 महीने में एकदम सारा का सारा पैसा मार्केट में इन्वेस्ट मत करो, ठीक है। संकेत क्लियर तो नहीं आ रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं करेक्शन के संकेत आ रहे हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। अगर मार्केट में एक अच्छा खासा फॉल होगा भी तो 4-5% मार्केट क्रैश हो सकता है, उस कंडीशन में स्टॉक आपको नीचे के दामों में मिलेंगे, ठीक है, तो वहाँ से एंट्री आनी चाहिए। तो इसलिए ऑलरेडी जो पीएसयूज हैं, ठीक है, पीछे पीएसयूज में काफ़ी शानदार रैली बनी बजट के आसपास, आपने देखा होगा सभी स्टॉक भरपूर तेजी दिखाई थी और उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग वगैरह हुआ उनमें।
सब कुछ हो लिया, गिरावट में मिल रहे हैं अभी के टाइम पच्चीस पच्चीस तीस तीस परसेंट के आसपास करेक्शन के ऊपर है, है ना। एनएचपीसी है, जेवीएन और भी बहुत सारी पावर सेक्टर की कंपनियाँ हैं जो आपको अच्छी खासी करेक्शन पर मिल रही हैं, लेकिन इनके अंदर पैसा एकदम नहीं डालना है। फिर बोल रहा हूँ किस लेवल के ऊपर बेस्ट एंट्री के लेवल रहेंगे, कहाँ पर मेन सपोर्ट बन रहा है, कहाँ तक अगर ये स्टॉक क्रैश होगा तो कहाँ तक आ सकता है, सब कुछ आपको बताएंगे डिटेल में। तो चलिए बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक वॉच करना। और आज भी आप लोग देखोगे जो स्टॉक है वो आपको पाँच करोड़ चौरासी लाख के आसपास की वॉल्यूम दिखाते हुए नजर आया है। एटी नाइन रुपये टेन पैसे के भाव में क्लोजिंग, लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास करेक्शन। तो चलिए सबसे पहले देख लेते भी इसका डाटा, फिर इसका चार्ट देखेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देखो भी एनएचपीसी का जो डाटा वगैरह देखने को मिल रहा है आखिरकार वो कैसा है। प्रीवियस क्लोजिंग नाइन्टी रुपये थी, ठीक है, नाइन्टी रुपये फोर्टी फाइव पैसे ओपन हुआ, नाइन्टी वन, नाइन्टी वन रुपये फोर्टी फाइव पैसे का हाई स्टॉक ने लगाया, यानी कि एक रुपये तक स्टॉक ऊपर में गया। फिर उसके बाद अट्ठासी अस्सी तक नीचे आया, क्लोजिंग हुई है नवासी दस के आसपास। ऐसे में मार्केट प्राइस के ऊपर आप लोग देखोगे एक तेरह हज़ार पाँच सौ क्वांटिटी का, अ, सेल ऑर्डर है। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात की जाए तो यहाँ पर देखोगे साढ़े छत्तीस परसेंट के करीब डिलीवरी। तो डाटा ठीक ठाक ही आते हुए नजर आए, कुछ खास भी नहीं है अभी, डिलीवरी ठीक है, लेकिन जो सेलिंग की एक छोटा सा ऑर्डर है। तो चलिए अब देखते हैं इसका चार्ट। तो यहाँ पर आप लोग देखो भी एनएचपीसी एक ट्रायंगल के अंदर हमें देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। ऊपर से आप लोग देखोगे एक डाउन ट्रेंड है और नीचे से जो स्टॉक है वो इस लेवल तक पीछे टूटा था ना, जब मार्केट में फॉल आया, रिजल्ट खराब आए, वो स्टॉक के ऊपर दबाव हमें देखने को मिला। लेकिन उसके बाद आप लोग देखोगे स्टॉक में रिकवरी भी तो काफ़ी शानदार बनी है। स्टॉक नीचे से चला और ऊपर में 99 के आसपास पहुंचा, फिर वहां से करेक्शन स्टॉक में फिर से। अभी टाइम क्या कर रहा है, अभी टाइम क्या कंसोलिडेट कर रहा है, किस प्राइस के आसपास, 90 के आसपास। तो यहाँ पर आप लोग देखो अगर ब्रेकआउट ऊपर में आता है ट्रेंड लाइन का तो स्टॉक ऊपर में 100 के लिए तैयारी कर चुका होगा, ठीक है, यानी कि 100 रुपये के आसपास के जो लेवल हैं फिर वो स्टॉक हमें जो अभी ऊपर में वो दिखा सकता है यहाँ से, ठीक है, ऊपर में सौ रुपये के लिए तैयारी पकड़ लेगा। उसके बाद आप लोग देखोगे नीचे में अगर ये ट्रेंड को काटता है तो पिचहत्तर तक आने के चांसेस रहेंगे, ठीक है। ये वन आवर टाइम फ्रेम पर मैंने निकाला है, तो नीचे में अगर ट्रेंड लाइन को काटा तो 75 तक के मूव आने की संभावना बन सकती है। और उस कंडीशन में फ्रेश एंट्री के जो माहौल रहेंगे नीचे में सेवेंटी फाइव के आसपास, तो 75 के आसपास अगर स्टॉक किसी भी कंडीशन में आता है तो वहाँ से थोड़ा थोड़ा करके अपने पोर्टफोलियो में या फिर एक अच्छी खासी एंट्री लेकर बैठ जाना लॉन्ग टर्म के लिए। तो अभी भी अगर होल्डिंग है हाई प्राइस से खरीद लिया है तो भी, अगर नीचे के भाव से खरीद रखा तो भी, सिंपल सी बात, अभी ऊपर से खरीदा हुआ है तो गिरावट में थोड़ा थोड़ा अपना पोर्टफोलियो में ऐड करते रहिए। मैं आपको तभी कहता हूँ एकदम पैसा नहीं लगाना चाहिए। बहुत से भाई ऐसे कमेंट करें मैंने पाँच हज़ार उठा लिया, मैंने दो सौ शेयर उठा लिए, मैंने पाँच सौ उठा लिए और पैसे नहीं है, तो भाई एकदम पैसे क्यों लगाते हो?
अरे भाई एकदम पैसे क्यों लगाते हो क्या? एक दिन में करोड़पति बनने की सोच लेते हो क्या? ऐसा नहीं होता मार्केट में भाई, स्ट्रेटेजी के तौर पे चलिए, पैसा बनेगा। अगर अंधाधुंध पैसा लगाओगे आंख मीच मीच कर तो काम नहीं चलेगा। अगर बात करें न्यूज़ की तो भाई यहाँ पर आप लोग देखोगे भी सरकार की तरफ से एक बड़ा फैसले के ऊपर जो अभी बातचीत चल रही है। सरकार के इस फैसले से जो अभी कई एनर्जी स्टॉक है, खास तौर पर जो पावर सेक्टर की कंपनियां हैं, कौन से विंड पावर से रिलेटेड कंपनियां हैं, उनके अंदर हमें जो अभी बिकवाली का माहौल बनते हुए नजर आया है। लेकिन एक स्टॉक के ऊपर तो सुजलॉन एनर्जी को भी तो आप लोग देखोगे अभी एक्सपर्ट्स भी बोले कि चौवन तक जा सकता है। लेकिन खबर क्या है, क्या फैसला लिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से जिसकी वजह से जो ग्रीन एनर्जी के जो शेयर है, विंड एनर्जी से रिलेटेड कंपनी है, उनमें फॉल बना है। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे फैसले क्या है, तो चलिए आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर आप लोग देखोगे भी दरअसल खबर है कि सरकार विंड एनर्जी कैपेसिटी, ठीक है, के लिए रिवर्स नीलामी वापस लाने पर विचार कर रहा है। इस खबर के बाद भी ही आप लोग देखोगे सुजलॉन एनर्जी के शेयर जो है भारी बिकवाली देखने को मिल रही है। कंपनी के शेयर आज पिछले बंद से आप लोग देखोगे अच्छी खासी करेक्शन पर, लेकिन लास्ट में थोड़ा बहुत रिकवरी स्टॉक में बन गई थी। उसके बाद आप लोग देखोगे भाई क्या है ये, तो यहाँ पर देखने को मिलेगा भाई न्यू एंड रिन्यूएबल मंत्रालय यानी कि M N R E energy कंपनियों के लिए विंड एनर्जी कैपेसिटी की नीलामी के लिए रिजर्व जो रिवर्स नीलामी है वापस लाने पर विचार कर रहा है। और रिपोर्ट के मुताबिक मंत्रालय ने N T P C, N H P C, S J V N और अन्य पी एस यू जैसी कंपनियों को एक पत्र भेजकर निर्देश दिया है, जिसमें हालिया विंड बोलियों में अंडर सब्सक्रिप्शन और अधिक टैरिफ खोज के कारणों का हवाला दिया गया है। रिपोर्ट के अनुसार आप लोग देखोगे एम एन आर ई ने रिवर्स नीलामी के पहले के दृष्टिकोण को बहाल कर दिया है और सादे जो वेनिला पवन निविदाओं के लिए साइज को 600 मेगावाट तक सीमित कर दिया है। और नीलाम जो नवीकरणीय ऊर्जा कार्यान्वयन एजेंसियों द्वारा यानी कि पैन इंडिया बेस्ड बोलियां जारी करना अनिवार्य कर दिया है। बता दें कि रिवर्स नीलामी सिस्टम के तहत बोली लगाने वाले एक दूसरे के खिलाफ तब तक बोली लगाते हैं जब तक कि किसी बोली की जो ना भी प्रति प्रस्ताव द्वारा चुनौती न दी जाए। तो ये खबरें और बाकी इसी वीडियो को पॉज करके आप लोग डिटेल में पढ़ भी लेना भाई, ठीक है। तो चलिए ये इतनी है और NHPC के सब कुछ मैंने लेवल वगैरह आपको बता दिया। And thank you for watching the video.